दो या तीन मंथ के अंदर आपका एक्जाम होने वाला है यह फैक्ट है समय कम है तो इसमें एक बहुती मजदार बात आती है कि आप जोस में आते हो और कहते हो कि अब मुझे कुछ नहीं करना है सिर्फ एक्जाम पर फोकस करना है लेकिन आप साथ दिन दस दिन पढ़ते हो औ और फिर किसी दोस्त का फोन आता है कि मेरा भाई कल मेरा वार्डे है आ जाओ और आप बर्डे करना जाते हो किसी का मैरेज इनवर्सरी है जिसको वीडिंग इनवर्सरी भी करते हैं है ना जाते हो सेलिबरेट करने कहीं प्रोग्राम हो रहा है वहां चल जाते हो अब इसमें में क्या होता है visão इन आपकी पढ़ाई ब्रेक हो गई थो ब्रेक हो गई थो उसके बाद ने अगले की दिन उसको पिनिस करना चाहोगे ल्कृ से घाटा यह होता है कि आप बहुत सब्सक्स प्राप करता है तो पीछे बहुत सारे पेक्टर समीं एक यह भी आता है कि इस चीज़ों को continuously करता है लगतार करता है तो कम से कम exam time में आप इस चीज़ों को त्यागिए कुछ चीज़ों को ignore किजिए है न तकि आपको mentally pressure नहीं हो क्योंकि सारा खेल आपके mind का और mind नहीं खराब हो जाएगा mind distract हो जाएगा तो फिर मतलब दिकत हो जाएगा तो सबसे बड़ी बात यहीं है आपको कहना चाहेंगे कि अगर आपके एकजाम मत्र 45 डेज़ बाद होने वाला है तो सबसे पहले प्यारा सा routine set किजिए कि आपको 40 डेज तक 40 डेज तक आपको सारे सब्जेक्ट पढ़ने हैं जहां से देखिए सारे सब्जेक्ट पढ़ने हैं आपके पास 5 सब्जेक्ट्स हैं और आप 12 में एक्जाम पल लेके चल रहे हैं मैथ है फिजिक्स है किमिस्ट्री एंगली से इंदी है तो पांचों भी साइको इस तरह से बाटी है आप कितना कोचिंग कर रहे हो टीशन कर तो उमेटर नहीं करता है अपने आप से आप कितना पढ़ रहे हो रूम पे उसको छोड़कर यह मतर करता है मतलब इसको हम एकजाम प्रिपरेशन टाइम के नाम से बताना चाहेंगे तो फोटी डेज करना क्या है कि आपको लगभग रूम पे 5 सब्जेक्ट है ना लगभग टेटर घंटा का एक सेडल बनाई है जो साड़े साथ घंटा होगा साथ घंटा के रूटीन जो सेट होगा से पांचो सब्जेक्ट पढ़ना है 40 डेज अब फाइब डेज क्या होगा और उस फोटी डेज में कैसे प्लान करना है इस बताएंगे हम आगे हर इस तरीज को इस फोकस करके पढ़ना है अधिक से अधिक है ना और इन सब सब्जेक्ट को कम कम हो सकते पढ़ी है या इग्नूर करती है एक फोटी डेज लगतार प्रप्रशन किया आपने तो एक स्टेड़ी बना के चलेंगे आप तो चांस बनता के एक्जाम में क्या होगा आप कूल फ है ना समय रहे हैं